है गाई वेलकम बैक टू माई नियो बॉलॉग गाई जबी दो पहार के बज रहे हैं देखिए 12 बच के 26 मिनट हो रहे हैं और गाई आज सुबा में हमें समय नहीं मिल पाया क्योंकि सुबा हम जैसे ही आये कमपनी में तो हमें पता चला कि आज हमारा रात का काम किया हुआ है जो खतम नहीं हुआ है जो नाइट वाले ड्यूटी किये थे उन्होंने काम खतम नहीं कर पाया तो आज हमने सुबा सुबा जैसे ही सिर्के में पहुंचा यानि कमपनी में वैसे ही गाड़ी में बैठके तुरंत चले आये अपने काम पर तो हमें समय नहीं मिल पाया तो अभी इधर काम खतम हुआ है और आज है सुक्रवार तो अभी 12 बज रहा है तो अभी छुटी हमें तो फोड़ा मिला है क्योंकि अभी नमाज होगा तो एक गंटे हमें फर मिला तो गाई ज है देखी हम चले आए एक पार्क है इधर देखी यह रोड है यह यह रोड है और इधर भी रोड है यह साइड ही रोड है और यह बीच में पार्क है यह तक्रीबन 2,5-3 km आगे की त ये बच्चों को ठेलने के लिए सब कुछ बना हुआ है और इधर देखिए बैठने के लिए बना हुआ है और ये देखिए इधर आपको अम दिखाते हैं ये देखिए इधर ये बना हुआ है गारी है बच्चों को खेलने के लिए इसमें इस्प्रिंग नीचे लगा हुआ है इसमें बच्चे बैरते हैं और उसे इसे हिलाते हैं उसको और इधर देखिए गाईज है हम आपको दिखाते हैं इधर से ये देखिए ये जिम करने के लिए एक्सराइज करने के लिए लगे हुए है ये पार्क में और इधर की है ये बच्चों को खेलने के लिए लगा हुआ है इसमें बच्चे खेलते हैं अगर देखिए ये क्या है इसमें पहरीनी बार देख रहा हुए पता नहीं मुझे भी आप लोग पर एक पता हो तो बताना ये क्या है इसके बारे में मुझे भी नहीं पता है और ये क्या है कि यह मुटी मुटी रस्ती लगी हुई है और पीछे यह रिंग बना हुआ है यह भी पता नहीं मुझे किस लिए बना हुआ है यह तो पकड़ के जोलने के लिए है यह तो पता है और यह है बच्चों के खेलने के लिए यह भी बना हुआ है कि एक्सरसाइज के लिए लोगों के लिए घड़ा कि खाग्षा के बहुत मोटे मोटे हो जाते हैं इदर लोग इधर बना दिया है गवर्मेंट में एक्सरसाइज करें और हमारी जैसे अभी देखिए आजान हो गया है, अभी तक्वीबन एक बजे तक, एक बजे के बाद फिर हमारा काम चालू, इधर देखिए हम अपनी जैसी इधर लगा दिये हैं सहाओ में, और अभी धूप बहुत है गाईज, आपको हम और आगे दिखाते हैं, इधर भी जिम करने के लिए ज़ी ऐ के बना हुआ है, तो गाईज इधर भी देखिए और इसपे पयर फुसा कर आखे, oheon में इसके एक साइस कमर के जाती है अगर के लिए है और आखिए जिए भी आखिए इसके दो लोग एक साथ एकसराइज कर सकते हैं एक उदर बैढ जाएंगे और एक इधर हो जाएंगे एक आदमी दोनों दोनों यह उदर से धक्का देगा एक इधर से कभी अच्छा यह यह करने में मज़ा भी बहुता था इसको और हम आपको दिखाते हैं हेलों हैप और यह झाम गणे अण के अधिरख के इसब बैठके किया जाता है शब्स चायम करी पिस्वार्मेंट काफी किस वह इस आप लोग फिर देखते नहीं हो इभी एक्सरसाइज करने वाली है और ये क्या है ये गाईज मुझे पता नहीं है इसको बताना ये पकड़ने वाला है देखिए ये ये पता नहीं मुझे पैसे करते हैं इधर तो बैठ ने करते हैं इसके बैठ जाओ जाओ एसके दोनों पैयर रखके ऊपर नीचे करो तो इसके अम गूमते रहते हैं कभी-कभी मिल जाता है हमें चोटा मुटा ऐसी जगा मिल जाती है समय तो मिल नहीं पाता, क्योंकि बहुत ज्यादा काम रहता है, कभी-कभी ऐसे मिलता है, समय जो थोड़ा से हमारे पास, यह तो बहुत ज्यादा यहां काम रहता है, गाईज रात में इतना मस्त लगता है, इतना प्यारा लुक आता है यहां पे, क्योंकि यह सारी लाइटे त इधर चोटे-चोटे वो सब में दो-दो लाइटे लगी हुई हैं इधर भी लगे हुए हैं और फिर बाद में वो रोंड की लाइटी स्ट्रीट लाइटे लगी हुई हैं वो भी इतना अच्छा लगता है इधर गोमने में रात में आज के बलाग में बस इतना ही मिलते हैं आ झाल